ECONOMICS वर्चुअल क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम pradeep negi है और मैं राजकीय इंटर कॉलेज भेल में प्रवक्ता अर्थशास्त्र के पद पर कार्यरत हूँ। आज हम कक्षा 11 में एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तक पर आधारित भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास के अंतर्गत आर्थिक सुधार 1991 में जो किए गए थे उसके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। इन सुधारों में 1991 से उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण के अंतर्गत हमारे देश में क्या प्रगति हुई और इससे हमें लाभ हुआ कि नहीं, उसकी हम विस्तार से व्याख्या करेंगे। हाँ तो प्यारे बच्चों, आज हम पार्ट तीन, जिसको हम बोलते हैं उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण एक समीक्षा, इसका अध्ययन करेंगे। और इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि 1991 के बाद भारत में जो आर्थिक सुधार किए गए उसकी पृष्ठभूमि से हम परिचित होंगे। उसके बाद आर्थिक सुधार नीतियों को हमारे देश में कैसे आरंभ किया गया उसकी प्रक्रिया को जानेंगे। वैश्वीकरण की प्रक्रिया और भारत के लिए निहितार्थ से परिचित होंगे कि वैश्वीकरण प्रक्रिया हमारे लिए उपयुक्त है कि नहीं और इसका पूरे विश्व में क्या प्रभाव पड़ रहा है। विभिन्न क्षेत्रों को पर सुधार प्रक्रिया के प्रभाव को भी हम इस पाठ में जानेंगे। तो इस पाठ में हम ये चार जो टॉपिक है हम इसको एक एक करके अध्ययन करेंगे। के आर नारायण जो भारत के पूर्व राष्ट्रपति थे, उन्होंने कहा, आज के विश्व में आम सहमति है कि केवल आर्थिक विकास ही सब कुछ नहीं है तथा सकल घरेलू उत्पाद ही समाज की प्रगति का एकमात्र अनिवार्य सूचक नहीं है। उनका कहने का मतलब है कि किसी देश की आर्थिक विकास की जो प्रक्रिया है या आर्थिक विकास को हम केवल सकल घरेलू उत्पाद से ही नहीं नाप सकते, ये कोई अनिवार्य सूचक नहीं है। इसका कहने का मतलब है कि और भी फैक्टर हो सकते हैं जिससे हम किसी भी देश के आर्थिक विकास को जान सकते हैं। तो इस पार्ट से पहले पूर्व के पार्ट में आपने पढ़ा कि भारत ने आज़ादी के बाद से मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया। मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या होती है? ऐसी अर्थव्यवस्था जहां पर निजी निजीवाद तथा समाजवाद दोनों की विशेषता पाई जाती है, अर्थात उत्पादन के साधनों पर निजी व्यक्ति तथा सरकार दोनों का बराबर अधिकार होता है। इस व्यवस्था के अंतर्गत हमारे देश का जब ये व्यवस्था लागू हुई, उनका मुख्य उद्देश्य था कि देश का तेजी से आर्थिक विकास किया जाए। लेकिन 1991 से पहले तक हमारे देश में जो आर्थिक विकास की प्रगति होनी चाहिए थी वह उतनी अच्छे ढंग से नहीं हो पाई। कृषि उत्पादन में भी ज़्यादा उन्नति नहीं हो पाई और जिसका प्रभाव ये पड़ा कि भारत की जो आर्थिक विकास की प्रक्रिया प्रक्रिया थी वो धीरे धीरे अवरुद्ध हो गई, मतलब उसमें कमी आने लगी। जिसका परिणाम क्या हुआ कि 1991 में भारत में आर्थिक संकट आया। भारत में विदेशी ऋणों का भार बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और सरकार अपने विदेशी ऋण के भुगतान करने की स्थिति में भी नहीं थी। पेट्रोलियम आदि आवश्यक वस्तुओं के आयात के लिए सामान्य रूप से हमेशा विदेशी मुद्रा को रिजर्व में पंद्रह दिनों के लिए रखना पड़ता है। विदेशी मुद्रा अधिकतर अमेरिकन यूएस डॉलर को बोला जाता है, क्योंकि वर्ल्ड में अधिकतर व्यापार अमेरिकन यूएस डॉलर के माध्यम से ही किया जाता है। तो जो विदेशी मुद्रा थी हमारे देश में वो केवल पंद्रह दिन का ही स्टॉक बचा था और उससे केवल आवश्यक वस्तुओं को ही आयात किया जा सकता था। तो ये बहुत बड़ा संकट था और इस संकट को और बढ़ाया कि कीमतों ने, कीमतों में जो वृद्धि हुई उसने इस संकट को और गहरा बना दिया। अच्छा, सरकार के पास इस नीति से निपटने के कोई साधन नहीं थे। तो इस आर्थिक संकट के लिए सरकार को अपनी नई आर्थिक नीति पर विचार करने के लिए विवश होना पड़ा। 1980 तक भारतीय अर्थव्यवस्था का जो प्रबंध था वो सही ढंग से नहीं किया गया। अकुशल लोगों का प्रबंध कहा जा सकता है, जिसके कारण भारत का जो आर्थिक विकास था वो तेजी से नहीं बढ़ा, बल्कि विदेशी कर्ज जो भारत ने अन्य देशों से लिए थे वो बढ़ते चले गए और सरकार की जो करों से आय थी वो कम हुई और उसके व्यय बढ़ गए और सरकार के जो उद्यम होते हैं, सरकारी उद्योग होते हैं, उसके माध्यम से भी सरकार की आय नहीं बढ़ पाई। जब व्यय आय से अधिक हो तो सरकारी बैंक जनमानस तथा अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं से उधार लेने को बाध्य होना पड़ता है जब सरकार के खर्च बढ़ जाते हैं। तो इस प्रकार सरकार क्या करती है, घाटे का वित्तीय प्रबंध कर लेती है। घाटे घाटे का वित्त वित्तीय प्रबंध का मतलब होता है कि सरकार अपने घाटों को पूरा करने के लिए या तो कर्ज ले या अधिक मात्रा में नोट छापे या लोगों से ऋण ले।
कच्चे तेल के आयात के लिए हमें डॉलर में भुगतान करना होता है और ये डॉलर हम अपने उत्पादन के निर्यात द्वारा ही प्राप्त कर सकते हैं। मतलब हम विदेशी मुद्रा, जिसको हम यूएस डॉलर भी बोलते हैं, उस मुद्रा को प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना होता है, हमें अपने निर्यात बढ़ाने पड़ते हैं। निर्यात बढ़ाएंगे तभी तो हम पैसे कमाएंगे। इस अवधि में सरकार की विकास नीति की आवश्यकता रही, क्योंकि राजस्व कम होने से बेरोजगारी, गरीबी, जनसंख्या विस्फोट आदि के कारण सरकार को अपना जो व्यय था वो बढ़ता चले गया। तो सरकार ने व्यय के कारण अतिरिक्त राजस्व की उनको प्राप्ति नहीं हो पाई। सरकार को प्रतिरक्षा, सामाजिक क्षेत्रों में संसाधनों पर अधिक मात्रा पर खर्च करना पड़ रहा था। सुरक्षा भी बहुत महत्वपूर्ण हर देश की और संसाधन, और सरकार के पास राजस्व की कमी हो गई और सार्वजनिक उद्यम उद्योगों से भी आय नहीं हो पा रही थी क्योंकि वो भी घाटे में चल रहे थे। तो ऐसे में सरकार को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से कर्ज लेना एक उपाय सूझा। सरकार के अनावश्यक खर्चों को नियंत्रित करने के लिए सरकार ने कोई प्रयास नहीं किया। 1980 के बाद की घटना है ये। और सरकार के जो आयात थे वो लगातार बढ़ते गए, बल्कि निर्यात कम हुए। तो आयात निर्यात का अंतर ही तुम्हारी आय होती है। जिस देश का आयात अधिक होगा उस देश की जो आय होगी वो कम होगी, और जिस देश का निर्यात ज़्यादा होगा उस देश अधिक मात्रा में विदेशी मुद्रा कमाएगा। तो भारत में उल्टा था कि भारत में आयात बढ़ रहे थे और निर्यात घट रहे थे। अठा 1980 के दशक के अंत तक सरकार का व्यय बहुत अधिक हो गया था और ऋण के द्वारा व्यय धारण करने की क्षमता भी अधिक होने लग गई थी। आयात में वृद्धि हो रही थी, निर्यात की संवर्धन में कोई भी तालमेल नहीं बैठ रहा था। और जो हर देश के पास जो विदेशी मुद्रा होती है, जो महत्वपूर्ण मुद्रा होती है, उसका भंडार भारत में कम होते चले गए थे। जो मैंने बताया केवल पंद्रह दिन के लिए ही अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा भारत के पास बची थी, जिससे भारत आयात कर सकता था पेट्रोलियम पदार्थ और जो भी जरूरी वस्तुएं भारत को चाहिए होती थी। अंतर्राष्ट्रीय करदाताओं से ब्याज चुकाने के लिए भारत सरकार के पास पर्याप्त मात्रा में विदेशी मुद्रा भी नहीं बची थी। भारत सरकार ने अपने देश में आर्थिक विकास को बढ़ावा न देने के लिए कई अंतर्राष्ट्रीय बैंकों से भी लोन ले रखा था।
और इतना ही नहीं, कोई भी देश और अंतर्राष्ट्रीय निवेशक भारत में निवेश नहीं करना चाहता था। मतलब कोई भी अन्य देश का उद्योगपति हमारे देश में पैसा नहीं लगाना चाहता था, क्योंकि भारत में उस समय बहुत ज़्यादा फॉर्मेलिटीज थी, कोई भी उद्योग लगाना आसान कार्य नहीं था। ऐसी स्थिति में भारत ने अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक IBRD, जिसे विश्व बैंक बोला जाता है, वर्ल्ड बैंक, और जिसका मुख्यालय तुम्हारा अमेरिका में है, और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इनके पास भारत सरकार गई और उनसे सात बिलियन डॉलर के करीब सहायता मांगी। और इसके लिए भारत सरकार ने 200 करोड़ टन का सोना भी गिरवी रखना पड़ा था भारत को, तो तभी भारत को ये पैसा प्राप्त हुआ। लेकिन इस पैसे को प्राप्त करने के लिए सेवन बिलियन डॉलर प्राप्त करने के लिए सरकार को कई प्रकार की शर्तें विश्व बैंक ने लगाई। जैसे सरकार को उदारीकरण की नीति अपनानी पड़ेगी, निजी क्षेत्रों पर लगे प्रतिबंध हटाने पड़ेंगे और अनेक क्षेत्रों में सरकारी हस्तक्षेप कम करना होगा, जो भारत सरकार बहुत ज़्यादा करती थी। इसके साथ ये अपेक्षा की कि भारत अन्य देशों के साथ विदेशी व्यापार पर लगे प्रतिबंध हटाएगा, क्योंकि 1991 से पहले संरक्षणवाद की नीति भारत ने अपने देश में लागू कर रखी थी। संरक्षणवाद की नीति वह नीति होती है जिसमें अपने देश के उद्योगों को विदेशी उद्योगों से प्रतिस्पर्धा से बचाने के लिए संरक्षणवाद की नीति के तहत उनका रक्षा किया जाता है। इससे क्या होता है कि देश में जितने भी उद्योग हैं उन्हें विदेशी कंपनियों के प्रभाव से बचाया जा सकता है और वो तभी पनप पाते हैं। लेकिन इससे एक नुकसान ये होता है कि उपभोक्ताओं को फिर अच्छी वस्तु और सस्ती वस्तु प्राप्त नहीं होती। संरक्षण संरक्षणवाद की नीति के कारण बहुत ज़्यादा उद्योगों को संरक्षण प्राप्त होता है और वो ठीक प्रकार से कार्य नहीं करते, अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में पिछड़ जाते हैं और उनकी जो वस्तुओं की गुणवत्ता वो भी खराब या कम क्वालिटी की होती है। तो भारत ने विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की शर्तें मानी और नई आर्थिक नीति की घोषणा 1991 में करी। इस नई आर्थिक नीति में व्यापक सुधार किए गए और इस नीति का उद्देश्य अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण प्रतिस्पर्धा, जो मैंने आपको पहले कहा था, उसका वातावरण तैयार करना था। जितने भी उद्योग थे, फर्म थे, उनको आने वाली बाधाएँ, जो जितनी भी आ, जो बाधाएँ आती हैं उद्योगों को लगाने में, स्थापित करने में, उन्हें हटाना था।
इसके साथ सरकार ने दो उपसमूह में इस नीति को विभाजित किया। एक थी तुम्हारी स्थायित्वकारी उपाय, ये अल्पकालीन होते थे और जिनका उद्देश्य केवल भुगतान संतुलन की कमियों को दूर करना होता था। भुगतान संतुलन किसे कहा जाता है? आयात निर्यात का लेखा जोखा। जितनी वस्तुएँ हम यहाँ से आयात करते हैं, वस्तुएँ तथा सेवाएँ सब इसमें शामिल होती हैं। ऐसी निर्यात में जितनी वस्तु सेवा शामिल होती है उन सबका अंतर को भुगतान संतुलन कहते हैं। तो ये भुगतान संतुलन हम स्थायित्वकारी उपाय के अंतर्गत आ जाता है। मुद्रास्फीति को नियंत्रण करना, मुद्रास्फीति क्या होती है? जब वस्तुओं की कीमत सामान्य से अधिक हो जाती है उसे मुद्रास्फीति कहते हैं। तो सरल अर्थों में विदेशी मुद्रा भंडार को बनाना था, कीमतों पर अंकुश रखने की आवश्यकता थी। तो यह था पहला चरण। दूसरा था संरचनात्मक सुधार। ये दीर्घकालीन उपाय थे जो लंबे चलने थे, और जो इससे पहले मैंने बताया कि स्थायित्वकारी उपाय ये अल्पकालीन थे, इन्हें मतलब तुरंत लागू करना था। भुगतान संतुलन, मुद्रास्फीति को कम करना था, भुगतान संतुलन को ठीक करना था। तो दीर्घकालीन उपाय का उद्देश्य होता है कि अर्थव्यवस्था की कुशलता को सुधारना तथा अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों की अनुमान्यताओं को दूर कर भारत की अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा क्षमता का संवेदन करना। इस नीति के तीन उपवर्ग होते हैं। एक होता है उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। तो ये जो तीन नीतियां थी, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण, इन तीनों को भारत सरकार को विश्व बैंक ने जो लोन देते समय उनसे शर्त रखी थी, इन तीनों को भारत सरकार को पूरा करना था। तो आपने देखा कि उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण, इन तीन नीतियों को सरकार को बाध्य होना पड़ा इन तीनों नीति को अपने देश में लागू करने के लिए। तो सबसे पहले हम उदारीकरण के बारे में पढ़ते हैं कि आखिर उदारीकरण है क्या। हमने पहले भी चर्चा करी थी इस नियम के बारे में कि कुछ नियम हमारे आर्थिक विकास के लिए बाधा बन गए थे, जैसे संरक्षणवाद की नीति, और इस प्रकार की नीति को दूर करने के लिए उदारीकरण एक महत्वपूर्ण नीति थी, जिसको उदारीकरण का मतलब होता है प्रतिबंध रहित अर्थव्यवस्था, जिसको मुक्त अर्थव्यवस्था भी बोलते हैं, ओपन ECONOMY बोला जाता है, जिसमें आयात निर्यात की पूरी छूट होती है या कोई भी उद्योग किसी भी देश में लगाने की छूट मिलती है। तो इसमें औद्योगिक लाइसेंस, आयात निर्यात की नीति, तकनीकी उन्नयन, राजकोषीय और विदेशी निवेश नीति, ये जो 1980 के समय जो चल रही थी उसे 1991 में चेंज करना पड़ा सरकार को और सुधार लाना पड़ा, इसलिए सुधारवादी नीति भी इसको हम कह सकते हैं। तो इसमें कई प्रकार के सरकार ने सुधार किए, जैसे औद्योगिक क्षेत्रों में, वित्तीय क्षेत्रों में, करों में, विदेशी विनिमय बाजार, व्यापार तथा निवेशक क्षेत्र, इन सब में सरकार ने काफी ध्यान दिया। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं औद्योगिक क्षेत्र का विनियमीकरण। तो भारत में सबसे पहले जब 1991 से पहले भारत में उद्योग अगर किसी को स्थापित करना होता तो उसे लाइसेंस लेना होता था और ये प्रक्रिया बहुत लंबी थी, इसमें एक से दो साल लग जाते थे। इसमें उद्यमी को फर्म स्थापित करने या फैक्ट्री बंद करने, स्थापित करने, बंद करने या उत्पादन करने, सभी चीज के लिए सरकार से अनुमति लेने की आवश्यकता होती थी। दूसरा, अनेक उद्योगों में तो निजी उद्यमों का प्रवेश निषेध था, मतलब कई ऐसे उद्योग थे जिसमें निजी व्यक्ति प्रवेश नहीं कर सकते थे। और कुछ वस्तुओं का उत्पादन केवल लघु उद्योगों तक ही सीमित था, मतलब उत्पादन केवल लघु उद्योगों के लिए सरकार ने संरक्षित कर रखे थे। सभी निजी उद्यमियों को कुछ औद्योगिक उत्पादों की कीमत के निर्धारण और वितरण के बारे में भी अनेक नियंत्रणों का सामना करना पड़ता था। मतलब अपनी तरफ से कोई भी उद्योगपति अपनी वस्तु की कीमत भी निर्धारित नहीं कर सकता था। ये बहुत सारी समस्याएं थी। 1991 के बाद आरंभ हुई सुधार नीतियों ने अनेक प्रकार के प्रतिबंधों को समाप्त किया और जैसे अल्कोहल, सिगरेट, जोखिम भरे रसायन, औद्योगिक विस्फोटकों, इलेक्ट्रॉनिक, विमानन तथा औषधीय, इन छह उत्पाद श्रेणियों को छोड़कर सभी उद्योगों के लिए लाइसेंस व्यवस्था को समाप्त कर दिया। यह सबसे बड़ा महत्वपूर्ण फैसला था सरकार का। उन्होंने छह उद्योगों को अपने पास सुरक्षित रखा और बाकी सभी लाइसेंस फ्री कर दिए। अब सार्वजनिक क्षेत्र के लिए सुरक्षित उद्योगों में भी केवल प्रतिरक्षा उपकरण के कुछ अंश और परमाणु परमाणु उत्पादन और प्रतिरक्षा और रेलवे परिवहन ही बचे थे। बाकी सब उन्होंने क्या करा, अनारक्षित कर दिया, मतलब प्राइवेट उद्योगों के लिए वो विषय छोड़ दिए गए। अनेक उद्योगों को बाजार को कीमत निर्धारण की अनुमति भी मिल गई जो पहले नहीं थी। अब कोई भी उद्योग अपनी वस्तुओं की कीमत का निर्धारण भी कर सकता था। इसके बाद सरकार ने वित्तीय क्षेत्र सुधार किए।
वित्तीय क्षेत्र में सरकार ने क्या क्या किया वो देखते हैं। वित्त के क्षेत्र में व्यावसायिक और निवेश बैंक, स्टॉक एक्सचेंज तथा विदेशी मुद्रा बाजार जैसी वित्तीय संस्थाएँ भी सम्मिलित हैं। भारत में वित्तीय क्षेत्र का नियमन रिजर्व बैंक करता है। मतलब भारत में जो भी आर्थिक जो गतिविधियाँ होती हैं या आर्थिक वित्तीय मामले होते हैं, सिर्फ रिजर्व बैंक का अधिकार है उसको, जैसे मुद्रा का निगमन करना, बैंकों पर नियंत्रण रखना आदि। तो भारतीय रिजर्व बैंक विभिन्न नियम और कसौटियों के माध्यम से ही बैंक तथा अन्य वित्तीय संस्थाओं के कार्यों का नियमन करता है, अर्थात उन पर नियंत्रण करता है कि हमारे देश में कौन से बैंक कार्य करेंगे और कौन से नहीं, और कौन उनकी बात की नीतियों को मानना पड़ेगा जो रिजर्व बैंक निर्धारित करता है। रिजर्व बैंक ही तय करता है कि कोई बैंक अपने पास कितनी मुद्रा जमा करके रख सकता है, कितना ब्याज दे सकता है। ये सारे कार्य उनको रिजर्व बैंक से ही अनुमति लेके करने होते हैं। विभिन्न क्षेत्रों को उधार देने की प्रकृति भी रिजर्व बैंक द्वारा ही तय की जाती है। वित्तीय क्षेत्रीय सुधार नीति का प्रमुख उद्देश्य ये था कि रिजर्व बैंक को इस क्षेत्र में नियंत्रण की भूमिका से हटाकर उसे क्षेत्र के एक सहायक की भूमि तक सीमित कर देना था। तो इसका अर्थ यह हुआ कि वित्तीय क्षेत्र रिजर्व बैंक की सलाह के बिना कोई भी मामलों में अपना निर्णय लेने में स्वतंत्र हो जाए। जो पहले आरबीआई बहुत ज़्यादा नियंत्रण रखता था हमारे देश में, उसकी भूमिका भी नियंत्रण से हटा के एक क्षेत्र या सहायक के रूप में कर दी गई। इसका अर्थ यह हुआ कि अब रिजर्व बैंक से सलाह लिए किए बना बिना ही कई मामलों में कुछ प्राइवेट बैंक अपना कार्य कर सकते हैं। सुधार नीति ने वित्तीय क्षेत्रों में भारतीय और विदेशी निजी बैंकों को अवसर प्रदान किया कि वो भारत में आकर पूंजी निवेश करें। बैंकों की पूंजी में विदेशी भागीदारी की सीमा चौहत्तर प्रतिशत कर दी गई। मतलब कोई भी विदेशों से अगर बैंक हमारे देश में आता है और व्यापार करता है तो उसे कम से कम चौहत्तर प्रतिशत की भागीदारी सुनिश्चित करनी होगी। कुछ निश्चित शर्तों को पूरा करने वाले बैंक अब रिजर्व बैंक की अनुमति के बिना ही नई शाखाएँ भी खोल सकते थे। अगर जिन बैंकों ने दिशा निर्देशों का पालन किया तो उन्हें आरबीआई की अनुमति के बिना भी हमारे देश में कई शाखाएँ खोल सकते थे और पुरानी शाखाओं को भी युक्त संगत बना सकते थे। यदि भी बैंकों को अब देश विदेश से और अधिक संसाधन जुटाने की भी अनुमति मिल गई है और देश में जितने भी तुम्हारे नियंत्रण की शक्ति है, अब भी जो देश में खाता धारक जो तुम्हारे चाहे प्राइवेट बैंक हो चाहे सरकारी बैंक हो, जिनका खाता इन बैंकों में है, उन लोगों की जो हितों की रक्षा अब भी आरबीआई करता है। कोई भी विदेशी बैंक या निजी बैंक किसी का भी धन लेके भाग नहीं सकता, क्योंकि उस पर कुछ आंशिक नियंत्रण अब भी आरबीआई का है। इसके बाद आता विदेशी निवेशक संस्थाएँ एफआईआई तथा व्यापारिक बैंक, म्यूचुअल फंड, पेंशन कोष आदि को भी अब भारतीय बाजारों में निवेश की अनुमति मिल गई है। इतनी सारी चीज़ों को भारत में निवेश की अनुमति मिल गई है, म्यूचुअल फंड और पेंशन को भी। आपने देखा होगा कई म्यूचुअल फंडों ने भारतीय कंपनियों के साथ कोलैबोरेशन कर लिया है, जैसे बजाज के साथ तुम्हारे कोटक महिंद्रा हो गया और रिलायंस हो गया, रिलायंस के साथ भी कोई विदेशी कंपनी जुड़ गई है, बजाज आलियंस हो गया, इस पर कई सारी कंपनियां विदेशी भी भारत आ गई हैं। कर व्यवस्था में सुधार, इसके साथ साथ सरकार ने कर व्यवस्था में भी सुधार किया। इन सुधारों का संबंध सरकार की करधान और सार्वजनिक व्यय नीतियों से था, जिन्हें सामूहिक रूप से हम राजकोषीय नीति बोलते हैं। राजकोषीय नीति होता पब्लिक फाइनेंस, जिसके अंतर्गत सरकार के आय व्यय का हिसाब रखा जाता है, करों से प्राप्त धन को कैसे खर्च करना है, बजट कैसे बनाना है, ये सब राजकोषीय नीति का हिस्सा होता है। करों के दो प्रकार होते हैं, एक होता प्रत्यक्ष कर और दूसरा अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर व्यक्तियों की आय और व्यवसाय उद्यमों के लाभ पर लगाए जाते हैं। 1919 के बाद से व्यक्तिगत आय पे लगाए गए करों की दरों में निरंतर कमी आई है। इसका कारण मुख्य ये माना गया है कि अधिक कर लगने से क्या होता है, लोग कर चोरी करते हैं। कर वचन का मतलब कर चोरी करते हैं, तो क्यों ना इससे अच्छा कि कर थोड़ा कम कर दिया जाए। अब यह व्यापक रूप से स्वीकार किया जाता है कि करों की दरें अधिक ऊंची ना हो तो बचतों को बढ़ावा मिलता है। तो बचतें, बचतों का मतलब सेविंग्स, अगर अधिक मात्रा में लोग टैक्स देंगे तो बचत कहाँ से होगी? तो टैक्स कम करने से लोगों को बचत अधिक प्राप्त होती है और लोग, बैंक उन बचतों के माध्यम से देश में पूंजी निवेश करते हैं, मतलब उद्योगों को धन देते हैं ब्याज में। अच्छा, लोगों को स्वच्छता से अपनी आय का विवरण देते हैं। निगम कर की दरें जो पहले बहुत अधिक थी धीरे धीरे कम कर दी गई। इस प्रकार अप्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष कर वो कर होते हैं जो दूसरों, अप्रत्यक्ष वो कर होते हैं जो वस्तु और सेवाओं पे लगाए जाते हैं, जिनको हम डायरेक्ट भुगतान नहीं करते बल्कि अप्रत्यक्ष रूप से करते हैं। तो ऐसे कर वस्तु और सेवाओं पे लगाए गए ताकि इसका बोझ जनता पर ज्यादा ना पड़े। राष्ट्रीय स्तर बाजार की रचना की जा सके। वर्ष 2016 में अप्रत्यक्ष कर प्रणाली को एकीकृत एवं सरल बनाने का प्रयास सरकार ने किया। तो इसके लिए सबसे पहले सेवा कर अधिनियम 2016 जीएसटी 2016 को कानून पारित किया गया। ये कानून फिर 2017 में लागू हुआ और इसके द्वारा सरकार को अतिरिक्त आय प्राप्त होने का प्राप्त होने का आशा थी। कर वंचन कम होने की, एक राष्ट्र और एक टैक्स, एक बाजार का निर्माण होने की आशा थी। तो सरकार ने इसी को देखते हुए जीएसटी को लागू किया था। करदाताओं के द्वारा नियम पालन को प्रोत्साहित करने के लिए अनेक प्रक्रियाओं को सरल बनाया ताकि ग्राहक करों से बचे नहीं बल्कि कर देने का प्रयास करें, क्योंकि करों से प्राप्त आय से ही देश का आर्थिक विकास संभव है। विदेशी विनिमय में सुधार, विदेशी क्षेत्र में पहले सुधार विदेशी विनिमय बाजार में किया गया। 1991 में भुगतान संतुलन की समस्या को दूर करने के लिए सरकार ने अवमूल्यन किया। अवमूल्यन का मतलब होता है अपनी देश की मुद्रा को अन्य देश की मुद्रा की तुलना में उसका मूल्य कम कर देना। इससे क्या फायदा होता है? अवमूल्यन से फायदा होता है कि हमारे निर्यात बढ़ जाते हैं और आयात घट जाते हैं। इससे विदेशी मुद्रा प्राप्त करने में सहायता मिलती है। इससे देश में विदेशी मुद्रा के आगमन में वृद्धि हुई अवमूल्यन से, और इसके अंतर्गत विदेशी विनिमय बाजार में रुपए के मूल्य के निर्धारण को भी सरकारी नियंत्रण से मुक्त करने की पहल की गई। बात अब भारत का जो बाजार, बाजार का भारत का जो मूल्य है वो स्वयं विदेशी बाजार की विनिमय दरों के आधार पर अपने आप निर्धारित होता रहता है। व्यापार और निवेश नीति सुधार, अर्थव्यवस्था में औद्योगिक उत्पादन और विदेशी तथा प्रौद्योगिकी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा की क्षमताओं को प्रोत्साहित करने के लिए व्यापार और निवेश व्यवस्थाओं का उदारीकरण किया गया। और एक कार्यक्रम का उद्देश्य था कि उद्योगों की कार्यकुशलता को सुधारना और आधुनिक प्रौद्योगिकी का प्रयोग करना और उसको प्रोत्साहित देना। तो भारत में आयात के परिणामों को सीमित रखने के लिए भी कुछ नीतियां के लिए सरकार ने विचार किया। इसके लिए आयात पर कड़े नियंत्रण तथा उच्च प्रशुल्कों उच्च प्रशुल्कों का पहले प्रयोग होता था। ये नीति कुशलता और स्पर्धा को कम कर देती थी। मतलब प्रारंभ में 1991 से पहले हमारे देश में क्या होता था कि जितने भी व्यापार होता था, आयात के लिए सरकार कड़े नियंत्रण लगाती थी ताकि हमारे देश में वस्तुएं ना आए, और उन पर कई प्रकार के उच्च टैक्स भी लगाती थी। लेकिन इसका परिणाम ये हुआ कि हमारी जो कार्यकुशलता थी वो धीरे-धीरे कम होने लगी। हम सरकार पे ज़्यादा डिपेंड होने लग गए और अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों से प्रतियोगिता नहीं कर पा रहे थे। इससे देश में विनिर्माण उद्योगों की संवृद्धि दर कम हुई। व्यापार नीति के सुधार के कुछ लक्षण थे। इन्हीं को सुधारने के लिए सरकार ने कुछ नीतियां बनाई।
आयात और निर्यात पर परिणात्मक प्रतिबंधों को समाप्त किया, जो पहले सरकार ने कंट्रोल कर रखा था आयात निर्यात पर कोटा सिस्टम, उसको धीरे धीरे समाप्त किया। प्रशुल्क दरों में कटौती की, जो पहले बहुत हाई टैक्स लगाया जाता था विदेशी वस्तुओं पर, उसे धीरे धीरे कम किया गया। उसके बाद आयातों के लिए लाइसेंस प्रक्रिया समाप्त कर ली गई। जो पहले क्या होता था, विदेशों से अगर हम कोई वस्तु मंगाते थे तो उसके लिए हमें पहले लाइसेंस लेना पड़ता था, सरकार से अनुमति लेनी पड़ती थी, जो धीरे धीरे हमने कम कर दी। हानिकारक और पर्यावरण संवेदी उद्योगों के उत्पादों को छोड़ अन्य सभी वस्तुओं पर से आयात लाइसेंस व्यवस्था समाप्त कर दी। केवल ऐसे उद्योग जो पर्यावरण को हानि पहुंचाते हैं उन्हें छोड़कर बाकी सभी को हमने समाप्त कर दिया लाइसेंस व्यवस्था के अंतर्गत। अप्रैल 2001 से कृषि पदार्थों और औद्योगिक उपभोक्ता पदार्थों के आयात में आयात भी मात्रात्मक प्रतिबंधों से मुक्त कर दिए गए। मतलब 2001 में कृषि से संबंधित जो उत्पाद थे उन्हें भी प्रतिबंध से मुक्त कर दिया गया। भारतीय वस्तुओं का अंतर्राष्ट्रीय बाजार में स्पर्धा शक्ति बढ़ाने के लिए उन्हें निर्यात शुल्क से भी मुक्त कर दिया गया। मतलब अब भारत के किसान सीधा निर्यात कर सकते थे अपनी वस्तु का, जबकि पहले उन्हें इसकी प्रतिबंध था। एक इसमें टेक्निकल वर्ड आता है नवरत्न और सार्वजनिक उद्यम नीति। तो 1991 से पहले भारत में जब दूसरी पंचवर्षीय योजना हुई तो उस पंचवर्षीय योजना में भारत में लोगों को रोजगार देने, देश का इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने के लिए कई सारे सार्वजनिक उद्योग स्थापित किए गए, जिनको नवरत्न सरकार ने उनके बीच में प्रतिस्पर्धा बढ़ाने के लिए नवरत्न जैसे एक प्रकार की प्रतियोगिता रखी ताकि उनको उस कैटेगरी से बांटा जाए स्पेसिफिक विशिष्टीकरण के द्वारा। तो इसमें क्या होता है, एक स्पर्धा क्षमता के सुधार के लिए सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों का चयन कर उन्हें महारत्न, नवरत्न और लघुरत्न की उपाधि से सम्मानित किया। ये इसलिए किया गया ताकि जो जितने भी सरकारी उद्योग हैं जो घाटे में चल रहे हैं वो अपना प्रबंध संभालें, अपना वित्तीय प्रबंध ठीक करें और लाभ कमा के सरकार को दे। इसलिए उन्हें महारत्न, नवरत्न, लघुरत्न घोषित किया गया। तो कंपनी के कार्यकुशलता, संचालन और लाभ में वृद्धि के लिए प्रबंध और संचालन कार्यों में अधिक स्वायत्तता दी गई। लाभ कमा रहे उपक्रम उपक्रमों को भी अधिक परिचालन, वित्तीय और वित्तीय प्रबंध स्वायत्तता प्रदान करी। स्वायत्तता प्रदान करने का मतलब है अब सरकार उन पर किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं लगाएगी, वो अपने निर्णय स्वयं ले सकते हैं कि हमें उद्योग विस्तार करना है और कितने लोगों को रोजगार देना है, ये सारे निर्णय वो स्वयं ले सकते थे।
इसमें सरकार ने महारत्न में Indian Oil Corporation Limited, Steel Authority of Limited और नवरत्न में Hindustan Aeronautics Limited, Mahanagar Telephone Limited और लघु रत्न में Bharat Sanchar Nigam Limited, Airport Authority of India Limited, railway, catering और टूरिज्म इनको शामिल किया। तो ये थे सारे के सारे हमारे देश में महारत्न, नवरत्न और लघु रत्न। तो इन उपक्रमों की जो ये उद्योग थे ये अधिकांश हैवी इंडस्ट्री थी और इनको 1950 और 1960 के दशक में स्थापित किया गया था और इनका उद्देश्य था कि देश को आत्मनिर्भरता की ओर ले जाना, देश में आधारभूत सुविधाओं का विकास करना, लोगों को रोजगार देने, सृजन करना और जनमानस के लिए उच्च गुणवत्ता युक्त उत्पादन का निर्माण करना, ये सारा सोच कर ही इनको बनाया गया था। और इन कंपनियों के आने के बाद से भारत में काफ़ी विकास हुआ और लोगों को रोजगार भी प्राप्त हुआ। लेकिन बाद में इसमें कई सारे उद्योग घाटे में चलने लगे, जिसने सरकार ने विनिवेश द्वारा आंशिक रूप से इनका निजीकरण कर दिया। निजीकरण क्यों करा? क्योंकि ये उद्योग घाटे में चल रहे थे और सरकार को बहुत ज़्यादा धन इनमें खर्च करना पड़ रहा था, जबकि इनका उद्देश्य था कि अधिक रोजगार दिया जाए और ना लाभ और ना हानि के सिद्धांत पे था। लेकिन ये अधिकतर उद्योग हानि पे चल रहे थे। तो सरकार ने इन उद्योगों के जो पूंजी थी उसको निजीकरण किया और उससे बहुत अधिक मात्रा में धन प्राप्त किया और उस धन का प्रयोग बाजार में संसाधन जुटाने के लिए किया गया।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।